कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं त्रिशला यादव, आप देख रहे हैं prime TV. आइए रुक करते हैं उत्तर प्रदेश के कुछ खास खबरों की ओर। तीसरे चरण का चुनाव प्रचार आज शाम समाप्त हो जाएगा। मैनपुरी के क्रिश्चियन ग्राउंड और करहल में सूबे के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ सपा पर जमकर गरजे। उन्होंने कहा कि अखिलेश यादव नामांकन करने आए थे और कह रहे थे कि अब सर्टिफिकेट लेने ही आऊंगा, लेकिन देश की जनता बीजेपी के साथ है। सीएम योगी ने जनता से अपील की, जो भी हमारा संकल्प पत्र है वह सब पूरा किया जाएगा। करहल सहित मैनपुरी की सभी सीटों पर विकास का गंगा बहेगा। वहीं जहां एक तरफ आज तीसरे चरण का चुनाव के लिए प्रचार प्रसार थम जाएंगे, इसी कड़ी में सभी 2022 विधानसभा चुनाव को लेकर सभी पार्टियां अपने दमखम के साथ चुनावी मैदान में हैं। सभी प्रचार कर रहे हैं, रोड शो कर रहे हैं, मतदाताओं को अपने पक्ष में लुभाने की कोशिश कर रहे हैं। इस बीच सभी पार्टी के दिग्गज भी चुनावी मैदान में हैं, चुनावी प्रचार कर रहे हैं। तो अखिलेश यादव की जहां जनसभा हो रही है, वहीं पर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भी अपनी जनसभा करने पहुंचे। वो विपक्षी पार्टी पर जमकर बरसे। उन्होंने ये भी कहा कि हमारा घोषणा पत्र जो भी है उसे हम पूरा करेंगे। सपा सुप्रीमो अखिलेश यादव ने कानपुर में 3 विधानसभाओं में डोर टू डोर कैंपेन और रोड शो किया। आर्यनगर, सीसामऊ और कैंट समेत 3 विधानसभाओं में रोड शो किया गया और सपा के रोड शो में जनसैलाब उमड़ता दिखाई दिया। जनसभा में अखिलेश ने जनता से वोट के लिए अपील की। सपा व बसपा के कार्यकर्ताओं ने वेयर हाउस में रखी ईवीएम की निगरानी करनी शुरू की। बता दें कि जनपद सहारनपुर में दूसरे चरण में मतदान के नाम पर अब सपा बसपा के कार्यकर्ताओं को ईवीएम से छेड़छाड़ का डर सताने लगा है, जिसके चलते कार्यकर्ताओं ने सहारनपुर वेयर हाउस में रखी ईवीएम की निगरानी शुरू कर दी। हालांकि प्रशासन भी लगातार ईवीएम की निगरानी कर रहा है, फिर भी सपा और बसपा के कार्यकर्ताओं ने भी वेयर हाउस के सामने टेंट लगाकर अपना डेरा जमा लिया है।
मेरा नाम गुलजार अहमद।
गुलजार जी, कौन सी पार्टी से आप लोग हैं?
जी, मैं समाजवादी पार्टी से हूँ।
आज आपको यहाँ क्यों वेयर हाउस के आगे क्यों बैठे हैं, क्या कारण है?
वेयर हाउस के आगे बैठने का कारण ये बना है, 14 फरवरी को चुनाव हुआ उत्तर प्रदेश में। हमारी सीट नंबर 1 बेहट विधानसभा, हमारे प्रत्याशी उमर अली खान साहब हैं, हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव जी। हमारा यहाँ बैठने का कारण ये बना है, 2017 का जो चुनाव हुआ वो जनता को सबको पता है कि कैसे सरकार बनी। अब 2022 में हमें सरकार का डेवलपमेंट करने के लिए हमारे नेता उमर अली खान साहब ने हमें आदेश दिया। हम वेयर हाउस के सामने बैठे हैं, सीसी कैमरा लगा हुआ है, जो ईवीएम मशीन ने रखी है, हम इनकी निगरानी के लिए बैठे हैं। हम जीत की तरफ हैं और इंशाअल्लाह सुम्मा इंशाअल्लाह हम यहाँ से जीत के उठेंगे। हमारी जीत हो रही है बेहट नंबर 1 से। और हमारी सातों विधानसभा के प्रत्याशी आसू मलिक, उमर अली खान साहब, कार्तिक राणा और धर्म सिंह सैनी जी, सभी लोग हम यहाँ से इकट्ठे होकर यहाँ पर बैठे हुए हैं। हम जीत की तरफ हैं और जीत के उठेंगे 10 मार्च को रिजल्ट फाइनल होने के बाद।
वेयर हाउस पे इसलिए बैठे हैं, 2017 में पूरे प्रदेश में इन्होंने धांधलेबाजी करके सरकार बनाई थी बीजेपी सरकार ने। इसीलिए हम लोग निगरानी के लिए अपनी ईवीएम मशीनों के लिए कोई हमारे साथ कोई धोखा ना हो जा, क्योंकि जय उत्तर प्रदेश में समाजवादी की लहर चल रही है और जनता बदलाव चाह रही है प्रदेश की जनता, और इंशाअल्लाह होगा भी। अखिलेश यादव जी मुख्यमंत्री बनने जा रहे हैं, पूर्ण बहुमत की सरकार बनने जा रही है। इसलिए हम लोग यहाँ पर निगरानी के लिए बैठे हैं। जब तक चुनाव हो जाए वो मतगणना नहीं होगी 10 मार्च तक हम लोग यहीं डटे रहेंगे।
वहीं सपा और बसपा के कार्यकर्ता वेयरहाउस के सामने टेंट लगाकर ईवीएम मशीन की निगरानी कर रहे हैं। इसी खबर पर अधिक जानकारी के लिए संवाददाता सुहेल गौर हमारे साथ जुड़ेंगे। सुहेल, जिस तरह से सपा और बसपा के कार्यकर्ता टेंट लगाकर वहां पे ईवीएम मशीनों की निगरानी कर रहे हैं, क्या उन्हें प्रशासन पे बिल्कुल भरोसा नहीं है?
देखिए त्रिशला, मैं आपको बता दूं ये कोई मुद्दा नया नहीं है। अगर बात करें तो जब कांग्रेस ने जो है ईवीएम का एक कानून बनाकर ईवीएम को जो है रेगुलर किया था, उस समय जो है बीजेपी के जो वरिष्ठ नेता थे अटल बिहारी वाजपेयी या फिर उसके बाद में सभी बीजेपी नेता रहे हैं, वो भी अपनी हार को लेकर जो है ईवीएम पर ठीकरा फोड़ते हुए नजर आए थे। लेकिन तब से 2014 में जो है कांग्रेस एक बहुत बड़ी हार देखने को कांग्रेस की मिली थी और भाजपा ने एक भारी बहुमत से जो है पीएम नरेंद्र दामोदर दास मोदी जो है पीएम बने थे। तो उसके बाद से ही लगातार जो है विपक्ष के रूप में कांग्रेस, सपा हो या बसपा हो या कोई अन्य पार्टी हो, वो ईवीएम पर ही ठीकरा फोड़ता हुआ नजर आ रहे हैं। तो अभी की अगर बात करें तो 2022 विधानसभा चुनाव को लेकर भी ये डर विपक्षी पार्टियों को जो है सता रहा है और उसी को लेकर जो है सपा और बसपा के कार्यकर्ता जो है वेयर हाउस के बाहर जहां पर ईवीएम मशीनें रखी गई हैं वहां पर जो है टेंट लगाकर बैठे हैं और ईवीएम की जो है निगरानी कर रहे हैं। और उनका कहना है कि जब तक ये ईवीएम से जो है काउंटिंग नहीं हो जाएगी तब तक वो जो है अपनी जगह से नहीं हिलेंगे। जी त्रिशला।
जी, जानकारी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद सुहेल आपका। हमारे संवाददाता ने बताया कि किस तरह से वहां पे सपा और बसपा के कार्यकर्ता टेंट लगाकर ईवीएम की निगरानी कर रहे, वेयर हाउस के बाहर ये कार्यकर्ता मौजूद है। वहीं बस्ती जनपद में छठवें चरण के चुनाव की सरगर्मियां तेज हो गई और सभी पार्टियों के प्रत्याशी एक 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 वोट अपने पक्ष में करने में लगे हैं। ऐसे में 307 हरैया विधानसभा में बसपा को बड़ा झटका लगा है। अपने सैकड़ों समर्थकों के साथ बसपा नेता कृपा शंकर शुक्ला ने सपा का दामन थाम लिया है। हरैया विधानसभा के बसपा पार्टी में कृपा शंकर शुक्ला ब्राह्मण एक बड़ा चेहरा माने जाते थे और कृपा शंकर शुक्ला ने लगभग 20 सालों तक बसपा पार्टी में अपनी अहम भूमिका भी निभाई थी, लेकिन अब वो सपा के साथ आ गए हैं।
कि बहुजन समाज पार्टी में रहने लायक अब नहीं है। ब्राह्मणों का वहाँ पे कोई स्थान है नहीं, कोई मान सम्मान रह नहीं गया ब्राह्मणों में जो पहले था, अब वो बहुजन समाज पार्टी में नहीं था। और इसलिए हम प्रभावित होकर समाजवादी पार्टी में माननीय अखिलेश जी के नीतियों के सिद्धांतों से उन्होंने ऐसी ऐसी योजनाएं चलाई हैं कि जो समाज के हर तबके के लोगों को प्रफुल्लित करेगी आने वाले समय में। और माननीय पाठक जी के नेतृत्व में मैं पूरी आस्था रखते हुए समाजवादी पार्टी में आज सदस्यता ले रहा हूँ।
हमारी पार्टी आज बहुत मजबूत हुई है। हम खुद प्रत्याशी के रूप में मजबूत हुए हैं। शुक्ला जी हमारे बड़े भाई के समान हैं। ये अलग पार्टी की राजनीति कर रहे थे, अलग बात थी, लेकिन हम लोगों का जो संबंध था मधुर था। आज हमको और हमारी पार्टी को ताकत देने के लिए आदरणीय श्री कृपा शंकर शुक्ला जी अपने सैकड़ों साथियों के साथ जो बहुजन समाजवादी पार्टी को छोड़ करके आज हमारे विधानसभा अध्यक्ष श्री अरविंद यादव जी के नेतृत्व में समाजवादी पार्टी की सदस्यता ग्रहण किए हैं। हमको बहुत ताकत मिलेगी, बहुत बल मिलेगा और पूरे पूरे क्षेत्र में आपकी पकड़ है। आप एक अच्छे नेता और कार्यकर्ता के रूप में जाने जाते हैं। आपके मिलने से हम लोगों को बहुत ताकत मिलेगी। आपको बहुत बहुत बधाई देते हैं।
फरीदाबाद में बिजली निगम के सेक्टर 23 कार्यालय पर HSEB worker union के ने सर्कल पर जमकर बवाल किया। बता दें कि बिजली विभाग में जेई साथियों के साथ मैनेजमेंट की तरफ से गलत बर्ताव किया गया और इसी मामले पर भड़के यूनियन के नेताओं ने हंगामा करते हुए प्रदर्शन किया। इसी के साथ यूनियन के लोगों ने अपील की है कि गलत तबादले को रद्द किए जाएं और अगर तबादलों का सिलसिला नहीं रुका तो आने वाले समय में प्रदर्शन को और ज्यादा बढ़ा दिया जाएगा।
ये जी हमारे जो जेई हैं, इनकी गलत तरीके से ट्रांसफ़र करी हुई है, जिससे हमारा 8 तारीख का प्रोग्राम था, उसमें हमने एससी साहब के संज्ञान में लाया था कि भाई जो बदली हमारे जेईओ की हो रही है वो गलत तरीके से हो रही है।
को आ जाओ यार, लंबा तुम तो ऐसे डर रहे हो ऐसी देखो साथ हुए का ये को आ जाए, आ जा तू भी यार।
एक हमारी चेकिंग के दौरान जो हमारे मीटर लगे हुए हैं वो पहले से हमने कहा था इस हिसाब से, जब उनकी पहले से इंक्वायरी क्यों नहीं हुई, उनके खाते में पैसे पहले से डाले नहीं गए, उनके सारे के सारे आरोप हमारे जेईओ पर लगा के गलत तरीके से उन पर दबाव बना के गलत तरीके से उनकी बदली करवाई जा रही है और उन्हें दबाव बना के रिलीव करवाया जा रहा है। हम HSC worker union के बैनर तले आज ये बताना चाहते हैं कि फरीदाबाद का एक भी हमारा जो जेई है वो ट्रांसफ़र नहीं होगा, गलत तरीके से उनकी बदली की गई है, इन बदलियों को रद्द किया जाए, ये हम कहना चाहते हैं।
जी साहब, इस मामले को आप अपने लेवल पर टैकल करिए, अदरवाइज कर्मचारियों में भारी रोष है। कर्मचारी वैसे ही इतने बुरे माहौल में काम कर रहा है, आज कर्मचारियों को देने के लिए इनके पास TNP नहीं है। इस SC महोदय से बात करते हैं, इतना BOD की मीटिंग में लगेगा, वहाँ लगेगा, मतलब कर्मचारियों पर इतना प्रेशर बढ़ाया जा रहा है। और यहाँ पर जो जेई हैं, इतने मेहनती जेई थे जिनकी ट्रांसफर करी है कि एक जेई 3-3 सेंटरों को चला रहा है, 24-24 घंटे ड्यूटी दे रहा, उसके बावजूद भी इनकी इलीगल ट्रांसफर कर दी गई है। हमें आज हमने लेटर दे दिया एक्शन NIT को कि भाई यहाँ का हम विरोध कर रहे हैं और सोमवार को 2-2 घंटे का सर्कल फरीदाबाद में अगर इनकी ट्रांसफर नहीं रोकी गई तो प्रोटेस्ट किया जाएगा। 22 तारीख की हमारी हरियाणा लेवल की हड़ताल है। अगर इस मामले में मैनेजमेंट का जो रवैया है वो नकारात्मक रहा तो हमें चाहे पूरे दफ्तर फरीदाबाद के बंद करें, निश्चित तौर पर हम गलत जेईओ के साथ में गलत अन्याय नहीं होने देंगे।
सिद्धार्थनगर में एक दलित युवक पर पुलिस के बर्बरता का मामला सामने आया है। पीड़ित का आरोप है कि थाना इंचार्ज को लैपटॉप न देने की वजह से उसकी पिटाई की गई है। इस मामले में पुलिस कप्तान यशवीर सिंह ने सीओ को जांच के आदेश दिए हैं। वहीं इस मामले में कप्तान यशवीर सिंह ने कहा है कि मामला उनके संज्ञान में आते ही मामले की जांच डुमरियागंज सीओ को सौंप दी गई है। चुनाव आयोग को भी पत्र लिखा जा रहा है। जांच रिपोर्ट और चुनाव आयोग के निर्देश पर कड़ी कार्रवाई की जाएगी।
देखिए, थाना भवानीगंज का एक प्रकरण संज्ञान में आया है। अब उसमें थाने की पुलिस पर आरोप लगे हैं दुर्व्यवहार के। इसमें सीओ जो लगते हैं क्षेत्राधिकारी डुमरियागंज, उनको पूरे मामले की जांच दे दी गई है और जो वरिष्ठ अधिकारी हैं उनको भी इस पूरे मामले का संज्ञान है। जांच आख्या जैसे ही प्राप्त होती है उसके उपरांत जो भी वैधानिक कार्रवाई है उसके लिए आयोग को, चुनाव आयोग को पत्राचार किया जाएगा और उससे जो भी दिशा निर्देश प्राप्त होंगे उसके आधार पर अग्रिम कार्रवाई की जाएगी।
बिजनौर में एक अज्ञात महिला का शव सड़क किनारे मिलने में खेत में बरामद हुआ। महिला के शव को देखने के बाद इलाके में हड़कंप मच गया। ग्रामीणों ने पुलिस को सूचना दी। सूचना पर पहुंची पुलिस ने घटनास्थल की घेराबंदी करते हुए शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। एसपी सिटी प्रवीण रंजन सिंह ने बताया कि शिकायत के आधार पर पूरे मामले की जाँच की जा रही है और जल्दी हत्यारोपियों को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया जाएगा।
एक महिला का शव आज बिजनौर नगीना रोड पे पीली चौकी के पास खेत में मिला है। महिला की उम्र लगभग 40-42 वर्ष लग रही है। उसके गले में दुपट्टा है, अज्ञात शव है। पहचान कराए जाने का प्रयास किया जा रहा है। आवश्यक कार्रवाई है तो उसको पोस्टमार्टम के लिए भेजा गया है शव।
खबर फतेहपुर के गाजीपुर थाना क्षेत्र का है, जहां एक युवती का सिर कुचलकर हत्या कर दी गई। वहीं पुलिस ने इसे एक्सीडेंट का मामला बताया और शव को कब्जे में लेते हुए पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। खबर बुलंदशहर से है, जहां एक युवक नकली नोटों को आसपास के इलाकों में चला रहा था। इस बात का खुलासा होने पर दुकानदारों ने पुलिस को सूचना दी। सूचना मिलने के बाद पुलिस ने एक्शन लेते हुए युवक को गिरफ्तार करते हुए लगभग 10,000 रुपए के नकली नोट बरामद किए हैं।
ये कुछ दिन पहले थाना सिकंदराबाद पुलिस को ये सूचना मिली थी कि कोई व्यक्ति थाना क्षेत्र में है जो नकली नोटों का धंधा कर रहा है, नकली नोटों को बाजार में चलाने का प्रयास कर रहा है। सूचना को डेवलप किया गया, मुखबिर लगाए गए और इसी सूचना पर काम करते हुए कल शाम को सिकंदराबाद में गोरखी चौराहे से एक व्यक्ति को गिरफ्तार किया गया। इसका नाम है रईस पुत्र मकसूद। ये ग्राम भमरा थाना गुलावटी क्षेत्र का निवासी है। इससे 10,000 रुपये की नकली भारतीय मुद्रा बरामद की गई है, जिसमें कुछ 200 के नोट हैं और 100 के नोट हैं। तो इस पर अभियोग पंजीकृत कर लिया गया है और आवश्यक कार्रवाई की जा रही है।
खबर नोएडा से है, जहां स्पा सेंटर में आग लगने से एक युवक और युवती की मौके पर मौत हो गई। बताया जा रहा है कि आग लगने के समय वहां करीब 15 लोग मौजूद थे, जिसमें एक युवक और युवती आग की चपेट में आ गए और मौके पर ही उनकी मौत हो गई।
जैसा कि वहाँ के स्थानीय लोगों ने बताया है कि आज उसकी साफ सफाई के लिए कुछ लोग वहाँ गए थे और संभवतः उसी क्रम में ये कुछ शॉर्ट सर्किटिंग हुई है, जिसमें एक जिनकी डेथ हुई है वो वहीं पे कार्यरत थी। जो पुरुष हैं उनके बारे में जानकारी प्राप्त की गई है, वो कहीं दूसरे एरिया के रहने वाले थे, वो भी वहाँ मौजूद थे और इनकी डेथ संभवतः सफोकेशन से हुई है। मैं बड़ा स्पष्ट करना चाहूँगा कि ये जो सैलून और स्पा सेंटर्स थे, यहाँ पे कोविड के समय कोविड के निर्देशानुसार सभी बंद कराए गए थे और अभी हाल में संचालकों के द्वारा माननीय न्यायालय में एक रीट दाखिल की गई थी और उसमें 27 जनवरी को एक आदेश आया था और उसी आदेश के अनुक्रम में संभवतः इन लोगों ने आज साफ सफाई वगैरह करने के लिए ऐसा वहाँ गए होंगे और ये घटना घटी है। इस विस्तृत छानबीन की जा रही है, इसमें अभियोग पंजीकृत करके और जो एविडेंस होगा इसके हिसाब से कार्रवाई की जाएगी।
उत्तर प्रदेश की खबरों में इतना ही। देश दुनिया की और ताजा तरीन खबरों के लिए देखते रहिए prime TV.
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।